आखिरकार जो बाइडन और मोदी जी क्या बातचीत कर रहे हैं? बाइडन ये कह रहे हैं कि मोदी जी जो मैं आपको कह रहा हूं वो काम जरूर करना, लेकिन मोदी जी कहते हैं तुम्हारे बीच में अगर हम लोग आए, तुम्हारा कहना अगर हम लोगों ने माना तो हम लोग सबसे बड़े बेवकूफ हैं, क्योंकि हम लोग उस नीति पर चलते हैं जिसको दुनिया आज तक नहीं समझ पाई है, और वो नीति है नॉन अलाइंड की, मतलब गुट निरपेक्ष की नीति हमारी बहुत पहले से चलती हुई आ रही है। ये बात आज अमेरिका को समझ में आ गई है। अमेरिका का ये दावा है, अमेरिका के जो इंडियन एम्बेसी के अंदर Ambassador हैं उन्होंने ये कहा है कि भारत ने जब रशिया से तेल इंपोर्ट किया तो भारत ने अपनी मर्जी से नहीं किया, हमारा दबाव भारत के ऊपर था, क्योंकि हम लोग ऑयल की प्राइसिंग जो है उसको कंट्रोल करना चाहते थे, और इसीलिए हमने भारत को कहा कि आप रशिया से ऑयल इंपोर्ट कर लीजिए, क्योंकि यूएसए और वेस्टर्न कंट्रीज ने, खास तौर पर यूरोपियन कंट्रीज ने रशिया के ऊपर ऑयल एक्सपोर्ट को लेकर सैंक्शंस लगा दिए थे और ऑयल को लेकर बहुत सारे रिजर्व्स रशिया के पास में हैं, इसीलिए हमने भारत को यह कहा था कि भारत जो है वो रशिया से तेल इंपोर्ट करे। पगला गए हैं लगता है। क्यों? क्योंकि जिस समय यूक्रेन के ऊपर इन्वेड किया गया था रशिया के द्वारा, वो डेट थी 24 फरवरी 2022 की। इससे पहले 23 फरवरी 2022 को ही बीजिंग के ओलंपिक खत्म होते हैं चाइना के अंदर, और रशिया इस चीज का इंतजार कर रहा था कि कब चाइना अपने काम से फ्री हो और वो हमारे साथ में यूक्रेन को इन्वेड करने के लिए लग जाए। उसके बाद में रशिया ने आक्रमण करना, युद्ध करना शुरू कर दिया यूक्रेन के ऊपर। इसके बाद में जो वेस्टर्न कंट्रीज थे वो खासा नाराज हुए और रशिया के ऊपर कई सारे सैंक्शंस लगा दिए। यूरोपियन कंट्रीज ने यह कहा कि हम लोग ऑयल को लेकर एक्सपोर्ट नहीं करें, इंपोर्ट नहीं करेंगे रशिया से, और फिर उसके बाद में भारत ने ही जो है इंपोर्ट किया था ऑयल को रशिया से। चलिए कुछ एग्जाम्पल से मैं समझाता हूं। आप लोग डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं अरेंज मैरिज और लिव इन रिलेशनशिप के बीच में। ये एग्जाम्पल मैंने नहीं रखा है, ये एग्जाम्पल रखा है जो कि गार्टेसी हैं। गार्टेसी कौन है? इंडियन Ambassador हैं, यानी कि Russian Ambassador हैं जो कि इंडिया के अंदर काम कर रहे हैं। उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि भारत और अमेरिका के रिलेशंस ऐसे हैं जैसे कि वो लिव इन के अंदर रह रहे हैं। लिव इन को कानूनी तौर पर मान्यता प्राप्त नहीं होती है, लेकिन जो अरेंज मैरिज होती है इसका मैरिज सर्टिफिकेट भी बनता है। लिव इन बिना शादी के ही रहना जो है आपस में मंजूर किया जाता है, लेकिन कोई नियम शर्तें नहीं होती है। उनका कहना यह था कि भारत के रिश्ते भी कुछ ऐसे ही हैं जिनके अंदर कुछ शर्तें हैं तो सही, लेकिन लीगलाइज तरीके से नहीं हैं। इसीलिए जब भी कोई काम करता है तो वो इंडिपेंडेंट होकर काम करता है। भारत ने यही कहा था कि हम किसी के दबाव में नहीं हैं, हमने तुमसे कोई शादी थोड़ी ना कर रखी है, हम तो लिव इन के अंदर हैं। खुद की स्वतंत्रता जो है, इंडिपेंडेंस, वो खुद के हक से उसके तरीके से जिएंगे। चलिए आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जरूर जुड़िए। होता क्या है कि आज का यूथ पोर्नोग्राफी के अंदर इतना इन्वॉल्व हो चुका है कि उसका कंसंट्रेशन, उसके फोकस के धज्जियाँ उड़ चुकी हैं। वो अपने टारगेट को हासिल करना चाहता है, वो चाहता है कि मैं एक बड़ा ऑफिसर बन जाऊँ, वो चाहता है कि मैं एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन जाऊँ, लेकिन उसकी कुछ गलतियों के कारण उसका फोकस कंसंट्रेट वो इतना ज्यादा खराब हो जाता है कि वो ये चीज आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाता है कि मुझे कौन सा काम करना है और कौन सा नहीं करना, क्योंकि उसका दिमाग ऑलरेडी पोर्नोग्राफी के अंदर चल रहा है। इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए डिजाइन किया था 25 टेक्निक्स, यानी कि 25 गोल्डन डेज थे, 75 टेक्निक्स थी इसके अंदर। 75 टेक्निक्स जो कि मैंने 75 डेज के हार्ड चैलेंज के रूप में आप लोगों के लिए रखी थी, जिसमें 75 रियल स्टोरीज मैंने आप लोगों को बताई थी। आप लोग जरूर इस कोर्स के साथ में जुड़िए। स्टडी Glows की जो वेबसाइट है वहां पर जरूर विजिट कीजिएगा और वहां पर आप लोगों को ये कोर्स दिखाई देगा। चलिए कुछ मैं बात कर लेता हूं। ये बात उस प्राचीन काल की है जब यूएसए ने भारत के ऊपर यह कहा था कि भारत जो है वो रशिया से ऑयल को इंपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि रशिया के ऊपर हमने कई सारे सैंक्शंस जो हैं वो लगा दिए हैं। दूसरी बात, Biden to speak to Modi Modi as US warn India oil on import of Russia energy. लेकिन उसके बावजूद भी भारत ने रशिया से ऑयल को इंपोर्ट किया। रीजन क्या था पहले वो सुनिए। जहां पर पूरे विश्व के अंदर हमको जो तेल मिल रहा था वो लगभग सैंतालीस हजार प्रति टन के हिसाब से मिल रहा था। रशिया ने यह कहा कि हम जो है पूरे विश्व से सस्ता तेल आप लोगों को देंगे और वो केवल तैंतालीस हजार प्रति टन के हिसाब से दे देंगे, मतलब जो दूसरे देश दे रहे हैं उनसे भी सात हजार प्रति टन सस्ता। भारत के लिए और क्या चाहिए था? भारत के लिए हजार करोड़ का मुनाफा जो है वो बनकर सामने आया और भारत ने यह डिसाइड किया कि वैसे भी हम लोग तो नॉन अलाइंड कंट्री हैं, हमको किसी की कोई परवाह नहीं है, हम लोग ना तो अमेरिकन गुट के अंदर शामिल हैं ना रशियन गुट में शामिल हैं, हम तो खुद का फायदा चाहते हैं। इसलिए भारत ने डिसाइड किया कि हम जो है वो रशिया से ऑयल को इंपोर्ट करेंगे। यहां पर आप लोग देखिए, ये जो ब्लू कलर की लाइन दिखाई दे रही है ये यूएसए की लाइन है। Top five crude oil production countries 1980 से लेकर 2022 तक। यहां पर देखिए सबसे ऊपर आपको रशिया मिलेगा, लेकिन रशिया की लाइन यहीं पर खत्म हो रही है क्योंकि ये 1990 का वो वक्त है जहां पर यूएसएसआर का एंड होता है और रशिया का जन्म होता है। उसके बाद में कभी भी इस लाइन को ड्रॉ ही नहीं किया गया, क्योंकि जो रशिया की इकोनॉमी है वो बूम तो कर रही थी, लेकिन अमेरिका ये नहीं चाहता था कि जिस तरीके से रशिया आगे निकल रहा है ये दुनिया के सामने आए, क्योंकि सभी दुनिया को ये दिखा देना चाहता था अमेरिका कि यूएसएसआर जो है वो टूट चुका है और उसकी इकोनॉमी जो है वो भी टूट चुकी है। खैर कोई बात नहीं, हम लोग बात करेंगे। ये जो रेड लाइन आप लोग को दिखाई दे रही है ये इराक की है। इराक में भी आप लोग देखेंगे कि एक नॉर्मल एवरेज लाइन आप लोग को दिखाई दे रही है। मतलब मैं ये दिखाना चाह रहा हूं आप लोगों को कि रशिया जो है वो बहुत हद तक ऑयल प्रोडक्ट जो प्रोडक्शन कंट्रीज हैं उसके अंदर बहुत आगे था। यहां पर आप लोग देखिए गवर्नमेंट और प्राइवेट के बीच में कहीं ना कहीं डिफरेंशिएट आपको दिख रहा है।
यहां पर सबसे बड़ी जो कंपनी है वो है सऊदी अरामको। सऊदी अरामको जो है वो गवर्न, गवर्नमेंट ओन्ड ऑयल कंपनी है, जिसके पास में सबसे ज्यादा प्रोडक्शन के चांसेस हैं। प्रोडक्शन जो है सबसे ज्यादा जो कंपनी करती है वो है सऊदी अरामको। उसके बाद में प्राइवेट, प्राइवेट सेक्टर जो है वो भी अपने आप में बहुत अहम भूमिका रखता है। अच्छा, यहां पर देखिए ये टॉप टेन कंट्रीज है जो कि ऑयल का प्रोडक्शन करती हैं, जिसके अंदर यूनाइटेड स्टेट्स हैं, उसके बाद में रशिया है, सऊदी अरेबिया है, कनाडा है, इराक है, चाइना है, ईरान है, ब्राजील है, यूएई है, कुवैत है। अब यहां पर देखिए कहीं पर भी आपको इंडिया नजर आ रहा है क्या? इंडिया नजर नहीं आ रहा, लेकिन रशिया नजर आ रहा है। रशिया जो है वो प्रोडक्शन के मामले में दूसरे स्थान पर है। तो ऑयल प्रोडक्शन दिसंबर 2023 का अगर हम लोग देखें तो रशिया दूसरे स्थान पर है और यूनाइटेड स्टेट जो है वो पहले स्थान पर है। इसी के उलट अगर हम लोग कंजप्शन की तरफ जाएंगे तो कंजप्शन के अंदर आपको इंडिया मिल जाएगा तीसरे स्थान पर। इंडिया का कंजम्पशन बहुत हाई है, वो तीसरे स्थान पर है। मतलब इंडिया को ऑयल चाहिए ही चाहिए। इंडियन इकोनॉमी को अगर बूम करना है, डोमेस्टिक जो डिमांड्स है उसको फुलफिल करना है तो इंडिया को ऑयल चाहिए। और जो कंट्री, जो कंट्री वहां पर दूसरे नंबर पर था वो यहां पर तीस छठे नंबर पर आ चुका है कंजप्शन के अंदर। मतलब रशिया के अंदर ऑयल काफी है, उसका कंजप्शन कम है, इसलिए रशिया ये चाहेगा कि मैं अपने ऑयल को एक्सपोर्ट करूं। और उस समय 32 प्रतिशत जो ऑयल है, 32 परसेंट ऑयल जो है वो किसने इंपोर्ट किया था? इंडिया ने इंपोर्ट किया था। इंडिया क्या अपने जगह सही था? बिल्कुल सही था, क्योंकि इंडिया को अपने कंजप्शंस कंप्लीट करने थे, क्योंकि इंडिया के अंदर प्रोडक्शन नहीं है, इंडिया का कंजप्शन काफी हाई है, इसलिए इंडिया ये चाह रहा है कि पूरे विश्व का जो कंजप्शन है उसका 4.9 परसेंट इंडिया के पास में है, 20 प्रतिशत यूएसए के पास में है, चाइना 15 प्रतिशत जो है वो कंजप्शन करता है। ये लोग वो देश हैं जो कि दूसरे देशों को ये दुहाई दिया करते हैं कि आप जो है वो कार्बन डेटिंग को कम कर लीजिए, मतलब कार्बन जो एमिशन है उसको कम करिए, दूसरे देशों को हिदायत देते हैं, जबकि इनका ही कार्बन एमिशन जो है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट वो सबसे ज्यादा है और इन्होंने अपने डेवलपमेंट को करने के लिए बहुत ज्यादा जो है वो कार्बन एमिशन किया है। भारत का सबसे बड़ा ऑयल पार्टनर कौन सा है? वो है रूस, क्योंकि रशिया से हम लोग 39 परसेंट ऑयल जो है उसको इंपोर्ट करते हैं, लैटिन अमेरिका से 4 प्रतिशत, अफ्रीका से 5 प्रतिशत, मतलब साउथ अफ्रीका की बात है, ओवरऑल अफ्रीका से 20 प्रतिशत, सऊदी अरब से 15 प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत जो है वो मिडिल ईस्ट से है और लगभग 4 प्रतिशत के आसपास हम लोग अन्य जो देश हैं, अदर कंट्री जो है उससे हम लोग क्या करते हैं, ऑयल को इंपोर्ट करते हैं। लेकिन रशिया जो है वो हमारे लिए बहुत जबरदस्त पार्टनर है।
इसीलिए हाल ही के अंदर जो अमेरिकन राजदूत हैं, Ambassador हैं, उन्होंने इंडिया के लिए कहा कि हमने दबाव बनाया तब जाकर जो है इंडिया ने रशिया से ऑयल इंपोर्ट किया। इस पर एस जयशंकर साहब ने यह कहा कि हमारे ऊपर कोई दबाव नहीं था, भारत की जरूरत थी, इसलिए हमने जो है रशिया से ऑयल इंपोर्ट किया, हमारा कंजप्शन जो है वो जबरदस्त था। अब यहां पर देखिए, the share of crude petroleum imported from the Russia jump to 36%। मतलब अगर हम लोग बात करें कि ऑयल जो इंपोर्ट है फाइनेंशियल ईयर 2022 के अंदर वो 34% था, इसमें 2% का हाइक होने के बाद वो 36% पर पहुंच गया। उसके बाद में अगर हम लोग वेस्टर्न एशियन कंट्रीज की बात करें तो जो पहले 34% था वो गिरकर 23% पर आ चुका है। और इसका रीजन क्या है कि जो वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर डिस्टर्बेंस चल रहा है, इसके कारण वहां का यानी कि जो ऑयल इंपोर्ट है भारत का वो बहुत कम हो चुका है। स्ट्रेट ऑफ हार्मुज, यहां पर कॉन्फ्लिक्ट चला। कैसे? ये जो कंट्री है ईरान, ईरान और इजराइल के बीच में अभी हाल ही के अंदर एक वॉर की कंडीशन हुई थी। ईरान ने यह धमकी दी कि हम लोग जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को पूरी तरीके से ब्लॉक कर देंगे, इसको जाम कर देंगे। अगर वाकई में ये पूरी तरीके से जाम हो जाती और हमारी डिपेंडेंसी जो वेस्टर्न कंट्रीज के ऊपर थी वो डिपेंडेंसी अगर यूं ही बनी रहती तो आज हमको नुकसान होता अगर हम लोग रशिया से ऑयल को इंपोर्ट नहीं करते। कहते हैं कि अगर एक ही व्यक्ति के ऊपर डिपेंडेंसी आपकी होती है तो वो इंसान हमेशा धोखा ही देता है आपको। इसलिए कभी भी खुद की निर्भरता, खुद की डिपेंडेंसी केवल एक इंसान पे मत रखो और कभी भी दूसरे के कंधे पर रखकर बंदूक नहीं चलानी चाहिए। आपके अंदर वो सेल्फ एबिलिटी स्किल्स होनी चाहिए कि खुद से खुद जो है वो आप डिसीजंस ले सकें। इसलिए भारत ने ये डिसीजन लिया कि रशिया से हम लोग ऑयल को इंपोर्ट करेंगे, हमारी डिपेंडेंसी जो है वो स्ट्रेट ऑफ हार्मुज मतलब ईरान और गल्फ कंट्रीज के ऊपर है, लेकिन हम फिर भी रशिया से ऑयल को इंपोर्ट करेंगे क्योंकि रशिया सॉरी ईरान और इजराइल के बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। अगर मान लीजिए कि स्ट्रेट ऑफ हार्मुज को ब्लॉक कर दिया था, चौक कर दिया था, तो भारत के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती थी। अब देखिए यहां पर India's net oil import bill is projected to projected मतलब ये आशंका है टू इंक्रीज 101 बिलियन, ठीक है, in the current fiscal year from 96.1 billion. मतलब 2023-24 के अंदर जो हमारा ऑयल इंपोर्ट का बिल था, मतलब जितना हम लोग इंपोर्ट कर रहे थे इन टर्म्स ऑफ प्राइस, वो 96.1 बिलियन था, लेकिन वो इंक्रीज कितना हो जाएगा 101, मतलब हमारा जो ऑयल का कंजप्शन है वो आगे आने वाले समय में और बढ़ेगा। फिर देखिए यहां पर ईरान और इजराइल का जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको लेकर भारत के ऊपर यह प्रेशर क्रिएट हो जाता कि आखिरकार भारत जो है वो कहां से फिर ऑयल इंपोर्ट करेगा। भारत ने पहले ही अपना रास्ता चुना और रशिया से जो है वो हमने ऑयल को इंपोर्ट किया। अब बहुत बेहतरीन लाइन है। मान लीजिए कि आज रशिया से हम लोग ऑयल को इंपोर्ट नहीं करते तो क्या स्थिति होती? स्थिति यह होती कि जिस ऑयल को, जिस पेट्रोलियम प्रोडक्ट को हम लोग जिस भी प्राइस में खरीद रहे हैं उस पर 20 प्रतिशत, यानी कि लगभग हम लोग कह सकते हैं कि आज जो पेट्रोलियम जो प्राइसेस है वो लगभग सौ रुपए आप मान लीजिए, पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो सौ रुपए लीटर आप मान लीजिए। अगर वही ऑयल जो है, वही पेट्रोल आपको 120 रुपए मिलना शुरू हो जाए तो आप क्या करेंगे? आप कहेंगे कि महंगा हो गया। तो बेसिकली अगर रशिया से इंपोर्ट नहीं होता तो हम लोग आज जो पेट्रोल की प्राइसेस है वो 120 रुपए दे रहे होते, क्योंकि अभी एस जयशंकर साहब ने यही कहा है, अमृतसर के अंदर एक रैली हुई थी, वहां पर कहा कि अगर हम लोग रशिया से इंपोर्ट नहीं करते तो फिर 20 रुपए महंगा जो है वो पेट्रोलियम हमको आज मिल रहा होता। देखिए क्या है, जब हमने रशिया से ऑयल को इंपोर्ट किया था तो हमको वो तैंतालीस हजार सात सौ बयासी रुपए प्रति टन के हिसाब से मिला था, जबकि विश्व से हमको मिल रहा था सैंतालीस हजार उन्नीस रुपए के रेट पर। मतलब यहां पर ही डिफरेंशिएट आप लोग देख सकते हैं कि लगभग चार का डिफरेंस आप लोग को यहां पर देखने को मिल रहा है। चार हजार मतलब बत्तीस सौ टन जो है वो हमको बत्तीस रुपए प्रति टन पर ही हमको सस्ता मिला। और इसको लेकर भारत ने कितने पैसे जमा जमा किए? बाईस हजार चार सौ नब्बे करोड़ रुपए जो है वो भारत ने जमा किए थे। ये बहुत बड़ी बात है, एक कंट्री की इकोनॉमी ये हो सकती है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि 6.91 करोड़ टन जो है उस समय कोविड 19 के टाइम पीरियड के अंदर भारत ने किससे इंपोर्ट किया था? रशिया से। 2022 की बात बता रहा हूं मैं आप लोगों को, जिस समय रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए गए थे। तो सीधी सीधी बात यह है, घुमा फिरा के बात नहीं करूंगा, भारत का डिसीजन बड़ा जबरदस्त था, राइट टाइम पर राइट डिसीजन लिया गया और रशिया से ऑयल इंपोर्ट किया गया। आज यूएसए की बात बिल्कुल गलत है कि रशिया यूएसए के कहने पर ही हमने रशिया से ऑयल इंपोर्ट किया था ताकि यूएसए जो है वो प्राइस को कंट्रोल कर पाए। ये केवल बहकाने की बात है, बिल्कुल गलत बात है। भारत ने खुद ने डिसीजन लिया है और डिसीजन लेने के बाद भारत ने खुद ने जो है वो डिसीजन लेकर ऑयल को इंपोर्ट किया था। डिसीजन बड़ा बेहतरीन था, लेकिन आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि भारत का निर्णय उस समय जो लिया गया था वो आज सही साबित होता है या नहीं होता है। आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जरूर जुड़िए। 75 टेक्निक्स मैंने बताई है कि कैसे आप लोग पोर्नोग्राफी से दूर रह सकते हैं। 75 रियल स्टोरीज बताई हैं। वेबसाइट के ऊपर विजिट कीजिए, कोर्स को बाय कीजिए और अपनी लाइफ को चेंज कर दीजिए पूरी तरीके से। बहुत कम प्राइसेज में आपको ये कोर्स अवेलेबल होगा। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन के ऊपर। Deepak Indore official Telegram channel से आप लोग जरूर जुड़ जाइए। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।